आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। ठंड बढ़ चुका है, अब तो पढ़ाई करने में भी और अच्छा लगेगा। चलिए, आज जो हमारा टॉपिक है वो भारत के विभिन्न राज्यों की त्योहार एवं नृत्य। मतलब हमारे भारत में ऐसे कई स्टेट है जिनके त्योहारों और नृत्यों को हम समझेंगे, डांस और आपके जो फेस्टिवल होते हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैप, ये इंडिया का मैप है, जहाँ पर आप सभी जानते हैं कि हमारा इंडिया एक ऐसा देश है पूरे विश्व में जहाँ पर बहुत सारे समुदाय के लोग रहते हैं और वहां पर जो डिफरेंट डिफरेंट कल्चर होते हैं वो हमें देखने को मिलती है। तो ये सारी चीजें हैं, इसी के इम्पोर्टेंस से हम सभी वाकिफ हैं। चलिए यहाँ पर folk dance of different stages of India, जितने भी फोक डांस है वो सभी हम समझने का प्रयास करेंगे। ये तो हो गई डांस की बात, फेस्टिवल भी आप देखते चलेंगे। ये सभी क्या है आपके डांस है, ये सभी जो है फेमस नृत्य है हम कह सकते हैं, इन्हीं को हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए सबसे पहले अगर हम स्टार्ट करें तो हम करेंगे चेराव नृत्य। अब सवाल आता है कि मैम हम ये टॉपिक क्यों पढ़ रहे हैं, तो उसके दो कारण हैं। सबसे पहला तो ये कि इसे समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्यों? क्योंकि ये हमारा कल्चर है। अब ये तो हो गई समझने की बात, पर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये हमारे एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। हमेशा वेशभूषा और आपके जो कल्चर होते हैं वहां से सवाल देखने को मिलते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम CTET का एग्जाम उठाए तो CTET के एग्जाम में हमेशा यहाँ से सवाल देखने को मिलते हैं, तो इस चीज को ध्यान रखना है। साथ ही आपका जो सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा हो या किसी भी स्टेट में टेट का एग्जाम हो, वहां भी ये उपयोगी साबित होगा। इसके अतिरिक्त gk के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं चेराव नृत्य की। ये जो आप इमेज देख रहे हैं वो चेराव नृत्य का ही एक आ, कह सकते हैं इमेज है। साथ ही यह जो डांस होता है वो कहाँ होता है, तो भारत का एक राज्य है मिजोरम, यहाँ पर ये डांस किया जाता है। मैप से समझते हैं, ये आपका भारत का मैप है और देख सकते हैं ये पूरा भारत का जो मैप है उसमें एक छोटा सा राज्य है मिजोरम। जी हाँ साथियों, जहां पर यह नृत्य किया जाता है, बहुत ज्यादा फेमस है ये और पारंपरिक रूप से यह नृत्य चला आ रहा है, मतलब एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ये चला आ रहा है। चलिए इसके बारे में कुछ पॉइंट्स देखेंगे हम, साथ ही इस डांस को हम समझेंगे। आप देखिए चेराव नृत्य जो होता है इसके बारे में हम समझेंगे।
अब देखिए जो वीडियो मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ वो चेराव डांस का ही आप लोग भी देखिएगा, चेराव डांस होता क्या है, ताकि आपके दिमाग में भी ये चीज बैठ जाए। देखिए ये क्या है आपका चेराव डांस है, आप लोग अच्छे से इसे देख सकते हैं। ये देखिए, इसे समझना जरूरी है क्योंकि ये डांस कहाँ होता है, ये मिजोरम में होने वाला एक पारंपरिक डांस है जो प्राचीन रूप से भी इसे जाना जाता है क्योंकि ये प्राचीन काल से चला आ रहा एक प्रकार का नृत्य है। चलिए ये तो हो गई चेराव नृत्य की बातें। अब हम अगला डांस देखेंगे, अगला कल्चर देखेंगे, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स भी हम समझेंगे। इसके कुछ पॉइंट्स है, यहाँ ध्यान देंगे। चेराव मिजोरम के पारंपरिक और सबसे पुराने नृत्यों में से एक है, याद रखिएगा एग्जाम में अक्सर यहाँ से सवाल देखने को मिलता है। तो याद रखिएगा जो चेराव नृत्य है वो कहाँ का पारंपरिक और प्राचीन नृत्य है, तो ये मिजोरम का है। दूसरा पॉइंट, इसे मिजोरम के सबसे पुराने नृत्य के रूप में भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि अभी तक जितने भी नृत्य हैं उसमें से सबसे जो प्राचीन है वो आपका ये चेराव नृत्य ही है। यह मिजोरम का पारंपरिक नृत्य है जिसे हमने क्या समझा है, एक वीडियो के द्वारा समझा। आपने देखा कि कैसे लोग कितने अच्छे तरीके से इसका प्रदर्शन कर रहे थे। यहाँ पर अगला पॉइंट ध्यान देखेंगे, यहाँ पर इसमें पुरुषों को क्या किया जाता है, पुरुषों को बांस, पुरुष जो होते हैं बांस को फर्श के करीब रखते हैं, वे संगीत की ताल के साथ लाठी को खोखले और खोलते और बंद करते हैं। अभी हमने एक वीडियो के थ्रू समझा था, एक बार मैं आप लोगों को और दिखा देती हूँ। यहाँ पर पॉइंट पे ध्यान देंगे, यहाँ पर क्या करते हैं पुरुष बांस को फर्श के करीब रखते हैं, फिर संगीत के ताल पर लाठी को खोलते हैं और बंद करते हैं, जिसमें जो आप देख रहे थे वीडियो में वो लोग डांस कर रही हैं। तो ये क्या है आपके जो चेराव नृत्य है उसका बढ़िया एक कह सकते हैं प्रदर्शन है। ये वीडियो के द्वारा हम दोबारा देख लेते हैं इसको। ये देखिए यहाँ पर पुरुष क्या कर रहे हैं, म्यूजिक, जो म्यूजिक चल रहा है उस आधार पर जो डंडा है उसको खोलते हैं और बंद करते हैं, और इस ताल पर आप ये जो महिलाएं हैं वो नृत्य करती हैं। तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका चेराव नृत्य।
रंग बिरंगे, अगले पॉइंट पर ध्यान देंगे, रंग बिरंगे परिधानों में महिलाएं संगीत के साथ बांस के बीच और बाहर कदम रखते हुए शीर्ष पर नृत्य करती हैं। अभी हमने वीडियो में देखा कि कैसे पुरुष डंडे को क्या कर रहे थे, ओपन करते थे और फिर क्लोज करते थे। तो इस तरह की चीजें हमने देखी जिसमें महिलाएं डांस करती हैं म्यूजिक के साथ। तो चेराव नृत्य क्लियर हो गया। तो ये आप लोगों के दिमाग में तुरंत आ जाएगा जब भी चेराव नृत्य की बात आएगी। तो चेराव नृत्य कहाँ का एक सवाल बन गया यहाँ पर, सवाल ऐसे ही बनते हैं कि बताइए चेराव नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है। तो ध्यान रखिएगा जो चेराव नृत्य है वो मिजोरम का एक लोक नृत्य है। चलिए आगे बढ़ेंगे। चलिए अगला है आपका बिहू नृत्य या बिहू डांस। क्या होता है बिहू डांस, इसको समझेंगे। ये क्या है, असम का एक प्रसिद्ध नृत्य है, डांस है। बहुत अच्छे से हर साल यहाँ पर क्या होता है, बिहू डांस को या बिहू नृत्य को, ये एक क्या होता है, फसल कटाई के अवसर पर मनाया जाता है। आप जितने भी कल्चर देखेंगे या हम कह सकते हैं डांस देखेंगे, वो हमेशा फसल कटाई के उत्सव पे ही मनाया जाता है। मतलब अधिकतर जो ऐसे ही हैं, जैसे आपका बिहू हो गया, ये भी क्या होता है आपके फसल कटाई पे होता है। यहाँ पर कुछ पॉइंट समझेंगे, फिर हम बिहू डांस होता क्या है ये हम वीडियो के द्वारा समझेंगे। चलिए यहाँ पर पॉइंट्स देखेंगे। यह नृत्य मुख्य रूप से चावल फसल कटाई पर असम में किया जाता है, जिसे आ, सेवा चावल। अच्छा, यहाँ पर एक पॉइंट लिखा है, ठीक, यह नृत्य मुख्य रूप से चावल फसल कटाई पर असम में किया जाता है और सेवा चावल, सेवा चावल किसे कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल देखने को मिलते हैं। सेवा चावल रात्रि को कढ़ाई में केले के पत्ते से ढक कर बनाया जाता है। कैसे दिखता है सेवा चावल? तो ये जो है आपका वो सेवा चावल का ही एक इमेज है। तो सेवा चावल कैसे बनाया जाता है? रात्रि को कढ़ाई में केले के पत्ते से ढककर बनाया जाता है। दूसरी चीज, बिहू पर महिलाएं पाट और मूंगा की मेघला चादर पहनती है। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये क्या है आपका, ये वही है पाट और मूंगा की जो कह सकते हैं मेघला चादर है, ये वही है। अच्छा, इमेज के थ्रू आप लोग देख सकते हैं, ये ये जो महिलाएं पहनी है ना, ये उसी कपड़े की बात हो रही है। अब चलिए इसका हम वीडियो देखेंगे कि ये आपका जो बिहू डांस होता है वो होता कैसे, इसको हम समझने का प्रयास करेंगे। अच्छा, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स भी है, इसको भी देख लेते हैं, फिर हम वीडियो देखेंगे। बिहू असम के सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है। मतलब असम में बहुत सारे फेस्टिवल होते हैं, बहुत सारे त्योहार मनाए जाते हैं और भी बहुत सारे नृत्य होते हैं, डांस होते हैं, लेकिन उनमें से जो प्रमुख है वो क्या है आपका बिहू डांस है। यह साल में तीन बार मनाया जाता है। सबसे इस साल में तीन बार मनाया जाता है। ये कौन कौन से हैं? सबसे पहला आपका रंगोली बिहू या बोहाग बिहू, नाम याद रखिएगा, इसे रंगोली बिहू या बोहाग बिहू कहते हैं। अच्छा, एक चीज और, अभी जो आप लोग टीचिंग का एग्जाम दे रहे हो, टीचिंग के एग्जाम में अभी तक इतना डीप सवाल नहीं किया है कि हर साल कितने त्योहार मनाए जाते हैं या उनके नाम क्या है।
लेकिन ये जरूर पूछा जाता है कि एक तरफ आपका स्टेट दे देगा, एक तरफ जो कला होता है, डांस होता है या जो परंपरा होता है उसका नाम दे देता है और मैच करने को बोलता है कि बताइए कौन से स्टेट में कौन सा डांस या परंपरा होता है। तो इस चीज को ध्यान रखना है। बिहू के बारे में इतना याद रखिएगा कि ये असम का प्रसिद्ध डांस है। दूसरा है आपका कटी बिहू या माघ बिहू, तीसरा है आपका भोगली बिहू। तो ये सभी क्या है आपके डांस है। रंगोली या बोहाग बिहू की हम बात करें तो ये साल में साल में जो आपका अप्रैल महीना होता है उस महीने में मनाया जाता है। और कंगाली या काती बिहू की हम बात करें तो अक्टूबर में, और भोगाली या माघ बिहू जनवरी में मनाया जाता है। अब एग्जामिनर अगर आप थोड़ा CTET की भी तैयारी कर रहे हैं तो एक चीज को ध्यान रखिएगा, चूंकि एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन बन रहे हैं तो एक सवाल ये बन सकता है कि बताइए आपका रंगोली या बोहाग बिहू कौन से महीने में मनाया जाता है, या कंगाली या काती बिहू कौन से महीने में मनाया जाता है, और भोगाली या माघ बिहू आपके कौन से महीने में मनाया जाता है। तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। बिहू असमिया संस्कृतियों की मुख्य विशेषताओं में से एक है, इस चीज को ध्यान रखना है। असमिया संस्कृतियों में से सबसे मुख्य कौन है आपका, तो वो बिहू डांस है। चलिए, ये तो आपका पोंगल त्योहार शुरू हो गया। पोंगल त्योहार देखने से पहले आपका जो बिहू डांस होता है वो कैसे होता है हम इसे समझते हैं। देखिए यहाँ पर जो आप लोग नृत्य देख रहे हैं ये आपका बिहू डांस ही है, बिहू नृत्य ही है। आप देख सकते हैं इस तरह का ही होता है। यह ये जो मेखला पार्ट है इसी की बात हो रही है, जो महिलाएं पहनी है ना, ये उसी विशेषता की बात हो रही है। चलिए इतना काफी होगा बिहू नृत्य को समझने के लिए। अब हम अगला परंपरा देखेंगे। चलिए आगे देखेंगे। अगला है आपका पोंगल त्योहार। पोंगल त्योहार भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब ये जितने भी आप त्योहार देख रहे हैं, अगर आप टीचिंग की तैयारी कर रहे हो तो टीचिंग में सबसे ज्यादा आपका जो CTET का एग्जाम होता है वहां से डायरेक्टली यहाँ से सवाल देखने को मिलते हैं। इवन अगर आप किसी CGTET, CGTET से अभी तक यहाँ से सवाल नहीं उठाया है, लेकिन आपका जो शिक्षक भर्ती परीक्षा होने वाला है उसमें जीएस का जो पोर्शन है वहां से ये सवाल किया जा सकता है। तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। हम बात करते हैं पोंगल की, तो ये पोंगल जो त्योहार है वो मुख्य रूप से भारत का जो दक्षिण भाग है वहां मनाया जाता है, और उसमें भी सबसे ज्यादा कहाँ मनाया जाता है, तो उसमें भी सबसे ज्यादा आपका जो तमिलनाडु है वहां पर भी ये त्योहार देखने को मिलता है। चलिए कुछ पॉइंट्स हम समझेंगे इसके बारे में।
पहला पॉइंट है, पोंगल भारत के दक्षिणी राज्य का क्या है, एक प्रमुख हिंदू त्योहार है, याद रखिएगा। अगला है, मुख्य रूप से ये पर्व तमिलनाडु राज्य का है तथा अन्य राज्यों में भी मनाया जाता है। अगर हम मुख्य रूप से बात करें तो मुख्य रूप से तमिलनाडु में क्या किया जाता है, इस त्योहार को मनाया जाता है। अगला पॉइंट है, इस त्योहार को मुख्य रूप से दक्षिण भारत में एक फसल त्योहार के रूप में मनाया जाता है। कुल मिला के ना आ, मतलब आप सभी जानते हैं कि हमारा जो भारत है वो कृषि प्रधान देश है। तो होता क्या है, जब भी फसल कटाई होती है तो फसल कटाई की खुशी में विभिन्न प्रकार के नृत्य किए जाते हैं और उसे नाम दिया जाता है। जैसे छत्तीसगढ़ में भी फसल कटाई पर बहुत सारे नृत्य किए जाते हैं, आप देखेंगे सुआ नृत्य देखेंगे और बहुत सारे ऐसे हैं, पंथी नृत्य देखते हैं। तो ये सभी क्या होता है, आपके फसल कटाई के खुशी के अवसर पे ही किया जाता है। तो जिसमें से आपका पोंगल त्योहार है वो कहाँ है, तमिलनाडु का ही एक मुख्य त्योहार है जहाँ पर फसल कटाई की खुशी में इसे मनाया जाता है। अगर पोंगल शब्द के अर्थ की हम बात करें तो इसका अर्थ होता है ओवर स्लिपिंग। अब इसका मतलब क्या होता है, ओवर स्लिपिंग का मतलब, चलिए यहाँ पर लिखा है, इसका मतलब होता है जब ये ओवर मतलब बाहर निकल जाए। ये देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, ये इससे जो पकवान बाहर निकलता है, जब ये बाहर हो जाता है तब इसे प्रॉपर माना जाता है पोंगल। तो ये उसी की बात हो रही है। और क्या है, और इसे बर्तन में उबलते चावल की परंपरा के कारण कहा जाता है। अभी हमने इमेज के थ्रू समझा। पोंगल एक प्रसाद होता है जो चावल, दूध और गुड़ आदि से बनाकर भगवान सूर्य को अर्पित किया जाता है। याद रखिएगा यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, पोंगल क्या होता है। सवाल बनेगा कि बताइए पोंगल क्या होता है, तो याद रखिएगा पोंगल एक प्रकार का तमिलनाडु में बनाए जाने वाला एक प्रकार का प्रसाद है जो फसल कटाई की खुशी के अवसर पर मनाया जाता है। साथ ही ये किसे अर्पित किया जाता है, तो ये भगवान सूर्य को अर्पित किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि सूरज की रोशनी के कारण ही, भगवान सूर्य के कारण ही हमारा जो फसल है वो बहुत ज्यादा उपजाऊ हो रहा है। अगर सूर्य नहीं होता तो शायद फसल जो होता हमारा उपजाऊ नहीं होता। तो ये सूर्य भगवान को धन्यवाद कहने के लिए एक परंपरा है जिसे हम पोंगल कहते हैं और इसे कुछ विधियों द्वारा मनाया जाता है। कोलम का चित्रण, झूला और खाना पकाना आवश्यक होता है। अगर हम पोंगल त्योहार मना रहे हैं तो वहां पर ये क्या होगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, जैसे कोलम का चित्रण, झूला और खाना पकाना, तो ये सारी चीजें की जाती हैं। तो ये एक हिस्सा है। पोंगल पर्व के दौरान ही सुप्रसिद्ध दक्षिण भारत का सुप्रसिद्ध पर्व जलीकट्टू भी मनाया जाता है। अब ये जलीकट्टू होता क्या है तो इमेज से समझेंगे। ये है आपका जलीकट्टू, आप देख सकते हैं यहाँ पर इससे लड़वाया जाता है। इनका जो विजयी होता है, मतलब जो इनसे जीत जाता है वो विजयी होता है निश्चित रूप से। तो ये क्या है, जिस समय पोंगल त्योहार मनाया जाता है उसी समय क्या मनाया जाता है, आपका जलीकट्टू भी मनाया जाता है।
चलिए, तो ये क्या हो गया आपका, पोंगल के बारे में हो गया। पोंगल पर्व के दौरान ही सुप्रसिद्ध दक्षिण भारत का सुप्रसिद्ध पर्व जलीकट्टू भी मनाया जाता है। जलीकट्टू भी महत्वपूर्ण है। भारत में यह पावन हिंदू पर्व चार दिनों तक जाता है। पोंगल कितने दिनों तक चलता है? तो याद रखिएगा पोंगल जो त्योहार है वो चार दिनों तक चलता है। इस पर्व में लोग कृषि और फसल के देवता तथा भगवान सूर्य की क्या करते हैं, उपासना करते हैं। हमने समझा कि भगवान सूर्य को धन्यवाद देने का ये एक कह सकते हैं परंपरा है या संस्कृति है। चलिए आगे बढ़ेंगे। ये हो गया आपका जलीकट्टू। अब ये तो भारत के तमिलनाडु की बात हो गई। भारत के अलावा और कहाँ कहाँ मनाया जाता है? तो भारत के साथ साथ ये पर्व श्रीलंका, मॉरिशस और मलेशिया में भी मनाया जाता है। किसके द्वारा? तमिलों के द्वारा, क्योंकि यहाँ पास भी क्या है आपके तमिल निवास करते हैं, तो इनके द्वारा भी ये त्योहार को मनाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा भारत के अलावा तीन देश श्रीलंका, मॉरिशस और मलेशिया आदि में भी तमिलों द्वारा इसे मनाया जाता है। दूसरे द्वारा नहीं, लेकिन जो तमिल होते हैं उनके द्वारा ये मनाया जाता है। अगला है आपका बैसाखी त्योहार। यहाँ पर सभी फेस्टिवल्स की बात हो रही है। अब देखिए बैसाखी त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो आपका जो बैसाखी त्योहार है ये भारत के मुख्य रूप से दो राज्यों, एक तो आपका पंजाब और एक आप हरियाणा। अगर हम इसे बड़ा करते हैं इमेज को तो देखिए ये है आपका दो राज्य, पंजाब और हरियाणा, और यहीं पास आपका क्या है, हरियाणा के पास दिल्ली। बैसाखी के कई अलग-अलग नाम हैं। इसे असम में बिहू, अभी हम देख रहे थे बिहू डांस, बंगाल में नवा वर्षा, केरल में पूरब विशु कहते हैं। और ये जो तीनों आप देख रहे हैं ना त्योहार, ये सभी क्या है आपके फसल कटाई के खुशी में ही मनाया जा रहा है। पंजाब और हरियाणा में काफी हर्षोल्लास के साथ क्या किया जाता है, या हम कह सकते हैं खुशी के साथ फसल कटाई पर यह बैसाखी त्योहार मनाया जाता है। बैसाखी के दिन लोग ढोल नगाड़ों पर नाचते गाते हैं, गुरुद्वारों को सजाया जाता है और भजन कीर्तन कराए जाते हैं। तो ये किसकी बात हो गई, बैसाखी की बात हो गई। तो ये हमारे भारत के कुछ राज्यों के त्योहार थे। चलिए अगला हम देखेंगे ओणम। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको है ना, इस टॉपिक को आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। यहाँ से सवाल आपको किसी ना किसी एग्जाम में तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही। चलिए बात करते हैं ओणम त्योहार की। तो जो ओणम है ये कहाँ मनाया जाता है? ये आपकी केरल में मनाया जाता है। आप देख सकते हैं मैप, ये कहाँ का है आपका, केरल का ही एक मैप है। तो यहाँ पर ओणम बहुत दिनों तक चलता है, ये आप देख सकते हैं। ये ना ओणम का एक चित्र है, ओणम त्योहार हम देख सकते हैं। चलिए कुछ पॉइंट्स को भी हम समझेंगे। अच्छा, पॉइंट समझने से पहले ना हम एक बार ओणम त्योहार का वीडियो भी देख लेते हैं।
यहाँ देख सकते हैं आप लोग वीडियो, ये ओणम में ये इस तरह की चीजें कराई जाती हैं ओणम में, ओमर, ओणम त्योहार के अवसर पे आप देख सकते हैं ये प्रतियोगिता भी होता है। तो ये एक क्या है आपके ओणम त्योहार का एक छोटा सा क्लिप हो गया, और भी देख सकते हैं हम लोग, ये इस तरह की भी चीजें होती हैं, आप लोग देख सकते हैं, लोग सेलिब्रेट करते हैं।
Another indigenous dance form, which is the is yet another native dance form performed during Onam.
ये देखिए, तो याद रखिएगा ओणम कहाँ का है, ओणम आपके केरल में प्रसिद्ध एक त्योहार है, इस चीज का हमें ध्यान रखना है।
In details concerning the indigenous Ramayana and is generally seen in the districts of Kerala that has come to be synonymous with visitors to the celebration.
चलिए इतना काफी होगा, आगे बढ़ेंगे,
Between the cultural gala known as Attachamayam held at Tripunithura.
पॉइंट पर ध्यान देंगे। ओणम जिसे मलयालम भाषा में त्रिवोणम भी कहते हैं, जब ये त्योहार खत्म होने वाला रहता है ना, तब सामान्यतः इस वर्डों का यूज किया जाता है। तो ये क्या है आपका थिरुवोणम भी इसे हम कहते हैं। ओणम केरल का एक प्रमुख त्योहार है, दस दिनों तक चलने वाला ये त्योहार है। लेकिन अगर हम 2023 की बात करें तो 2023 में यह 20 अगस्त को क्या हुआ है, प्रारंभ हुआ है। तो हर साल ये त्योहार होता है, तो याद रखना है। ओणम को मलयालम भाषा में क्या कहते हैं, तो इसे मलयालम भाषा में थिरुवोणम कहते हैं। और यह 10 दिनों तक चलने वाला एक त्योहार है जो वर्तमान में अभी 2023 में 20 अगस्त को ही प्रारंभ हुआ था। ओणम को खास तौर पर खेतों में फसल की अच्छी उपज के लिए मनाया जाता है। अभी तक हमने देखा कि भारत क्या है आपका कृषि प्रधान देश है और कृषि के अवसर पर ही ज्यादातर त्योहार सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो ये चीज क्लियर हुआ। चलिए, ऐसा कहा जाता है, अब इसका हम हिस्ट्री भी देख लेते हैं। माना जाता है कि केरल में महाबली नाम का एक असुर राजा था, उसके आदर सत्कार में ही ओणम त्योहार मनाया जाता है। बहुत सारे आपको फेस्टिवल जो होते हैं ना, उसमें बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी। तो ये मुख्य रूप से किसके खुशी में मनाया जाता है, ये तो ठीक है, फसल जो कटाई होता है, जो उपजाऊ अच्छा होता है, उसके खुशी मनाते हैं, लेकिन साथ ही उनके सम्मान में, किनके सम्मान में, तो केरल में एक महाबली नाम का एक असुर राजा था, उनके आदर सत्कार में ही ओणम त्योहार मनाया जाता है। ये तो हो गई छोटी सी बात, है ना। आगे बढ़ेंगे, अगर हम बात करें हिंदू किंवदंतियों की, तो उनके अनुसार ओणम केरल में एक पौराणिक राजा दैत्य, जिनका नाम महाबली, इन्हीं की बात हो रही है, महाबली के शासन के तहत सुशासन की याद में मनाया जाता है, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छा शासन किया था, ऐसा माना जाता है।
जिन्होंने कभी केरल पर शासन किया था। किंवदंती है कि महाबली की लोकप्रियता और उनकी शक्ति से ईर्ष्या करते हुए देवताओं और देवताओं ने उनके शासन को समाप्त करने की साजिश रखी थी। ये हिंदू जो किंवदंतियां हैं उनके अनुसार है कि उनका बहुत अच्छा शासन था, लेकिन जो देवताएं थे उनसे ईर्ष्या करते थे, है ना, और ईर्ष्या करने के कारण उनके लिए साजिश किए थे, तो बस उनके आदर सत्कार में ओणम त्योहार को मनाया जाता है। अब यहाँ पर कुछ क्या है आपके स्टेट है और यहाँ पर डांस है। अब ये भी ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखेंगे और याद करते भी चलेंगे। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कर्नाटक की। तो जो कर्नाटक है वहां पर यक्षगान किया जाता है। अब यक्षगान होता कैसे है, तो ये इमेज आपको बताने के लिए आप देख सकते हैं, इस यक्षगान इस तरह का किया जाता है। और आपको ध्यान क्या रखना है, इसमें डायरेक्टली सवाल बस इतना ही आता है कि बताइए किस स्टेट में कौन सा नृत्य किया जाता है, तो बस याद रखिएगा। अगर हम बात करें कर्नाटक की तो कर्नाटक में यक्षगान किया जाता है, ये तो कर्नाटक की बात हो गई। अगला है आपका केरल। केरल में कथकली बहुत ज्यादा फेमस है, इस चीज को ध्यान रखना है। ये कौन सा इमेज है आपका, कथकली, जिसमें फेस मूवमेंट ज्यादा दिखाया जाता है, किया जाता है। पंजाब आप सभी जानते हैं, पंजाब में भांगड़ा गिद्धा बहुत ज्यादा फेमस होता है। ये क्या है आपका, भांगड़ा और गिद्धा का इमेज है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला है आपका गुजरात। गुजरात से सभी वाकिफ है, सभी जानते हैं कि गुजरात में सबसे ज्यादा जो प्रसिद्ध है वो गरबा है और आपका डांडिया रॉस, रास है। मुझे रॉस आपके जो आ, मलेरिया से जो आ, मच्छर जो काटता है ना, जिससे मलेरिया होता है, हम लोग मादा एनिफिलिस मच्छर पढ़ रहे थे, तो वो उसके खोज करता थे रॉस। तो रॉस अलग हो गए और ये रास अलग हो गया। रॉस ने क्या किया था, पता लगाया था कि आखिर हमें मलेरिया होता कैसे है। चलिए अगला है आपका जो राज्य है वो है राजस्थान। राजस्थान में आप सभी इस चीज को जानते हैं कि घूमर जो डांस है, घूमर जो नृत्य है, वो बहुत ज्यादा विश्व प्रसिद्ध है। भारत में ही नहीं बल्कि विश्व में भी ये प्रसिद्ध है। भारत का जो कल्चर है ना, यहाँ विभिन्न प्रकार के लोग रहते हैं और उनका हर एक का कल्चर अपने आप में ना एक कह सकते हैं यूनिक है और बहुत ही प्यारा है। अगला है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की हम बात करें तो आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी और धीमासा मनाया जाता है। ये क्या है आपका, यहाँ पर इमेज के थ्रू आप लोग देख सकते हैं, ये आपका है कुचिपुड़ी और ये है आपका धीमासा। कुचिपुड़ी के बारे में तो आपने सुना होगा लेकिन धीमासा के बारे में नहीं सुना होगा। तो धीमासा भी क्या आपके आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा।
चलिए आगे देखते हैं। अगला है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु में अभी हम कौन सा नृत्य देख रहे थे, क्या देख रहे थे बताइए आप लोग कमेंट करके। अभी तमिलनाडु में हमने क्या देखा है, तमिलनाडु का क्या बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है? तो तमिलनाडु की हम बात करें तो भारतनाट्यम और लिली घोड़ा बहुत फेमस है। लिल्ली घोड़ी, ये क्या है आपका लिल्ली घोड़ी है। आ, इसमें क्या करते हैं लोग, घोड़ी में बैठते हैं मतलब और बनाते हैं और ऐसे ऐसे नृत्य करते हैं। तो ये क्या आपका लिल्ली घोड़ी नृत्य है। तो ये भी एक प्रकार का प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध नृत्य है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। तमिलनाडु की यहाँ पर बात हो गई। अगला है आपका ओडिशा। ये ओडिसी डांस है, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला इमेज के थ्रू आप लोग देख सकते हैं, ये है आपका ओडिसी डांस। अगला है आपका हरियाणा, जो कहाँ है, जो आपके पंजाब के पास है। हरियाणा में धमाल बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, धमाल याद रखिएगा। धमाल को ऐसे ही किया जाता है, आप लोग देख सकते हैं। थोड़ा सा ये किस कल्चर को दर्शा रहा है, आधे हम लोग वो पढ़ते हैं झिंगा लाला हू टाइप से ना, तो ये कुछ ऐसा ही है। देखिए यहाँ से एक सवाल भी बना है, धमाल नृत्य किस राज्य में एक लोकप्रिय नृत्य रूप में है? तो याद रखना है हरियाणा में। यहाँ से सवाल ऑलरेडी बन चुका है, ये सभी ना एग्जाम में पूछे गए सवाल हैं। अगला आपका महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में लावड़ी और तमाशा बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। ये क्या है आपका, लावड़ी है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। महाराष्ट्र के जो लोग होंगे वो लोग जानते होंगे कि लावड़ी बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है और तमाशा, आपका तमाशा भी प्रसिद्ध नृत्य है आपके महाराष्ट्र का। नागालैंड की अगर हम बात करें तो नागालैंड में बांस नृत्य बहुत ज्यादा फेमस है। तो ये हो गई नागालैंड की बात। एक और नृत्य हमने देखा था, इसे और किस नाम से हम जानते हैं कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है। अगला है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में कथक और होली नृत्य क्या है, प्रसिद्ध है। तो ये हो गई उत्तर प्रदेश की बात। आप लोग दोबारा देखकर इस वीडियो को नोट्स रेडी कर सकते हैं, साथ ही याद कर सकते हैं। आप लोग याद करते चलेंगे तो कम से कम आपको तेरह राज्यों का जो डांस है वो क्लियर हो जाएगा और जो भी फेस्टिवल हमने देखा है वो भी आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। छत्तीसगढ़ में पंथी नृत्य बहुत ज्यादा फेमस है, तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा। चलिए, तो ये हो गई किसकी बातें, हमारे विभिन्न राज्यों की बातें। तो आज हमने विभिन्न राज्यों के संस्कृतियों को, जिसमें हमने डांस और त्योहार को समझा। कल हम मिलेंगे अगली कक्षा में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन कम्युनिटी के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।